यूं तो कर्नाटक का पूरा चुनाव आपको अभी तक या तो पोलराइजेशन के मुद्दे पर दिखाई देता है या जातिगत आधार पर दिखाई देता है, लेकिन इस सब के बीच में एक बड़ा वोट बैंक है जिस पर Congress की निगाह है और इसको लेकर Congress ने एक बड़ा दांव चला है। ये है महिलाओं का वोट, जिसको लुभाने के लिए Congress ने एक बड़ा दांव खेला है। विधानसभा चुनाव में कर्नाटक में महिलाएं बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करेंगी, ऐसा Congress का मानना है। हालांकि क्या बीजेपी क्या Congress, कोई भी दल, उनके लिए बहुत आधी आबादी का वोट बहुत महत्वपूर्ण होता है। अब दांव क्या खेला है Congress की तरफ से कहा गया है कि सरकार बनी तो बस में मुफ्त सफर होगा। इसके अलावा भी कई घोषणाएं की गई हैं। तो महिलाओं को किस तरीके से Congress अपने साथ जोड़ने का प्रयास कर रही है, राहुल गांधी ने इस पर क्या कहा ये आपको बताते हैं। राहुल गांधी ने मंगलोर में एक रैली को संबोधित करते हुए कर्नाटक में पांचवी चुनावी गारंटी की घोषणा करते हुए राज्य में सार्वजनिक परिवहन की बसों में महिलाओं के लिए मुफ्त यात्रा का वादा किया है। उन्होंने कहा कि जैसे ही कर्नाटक में Congress सरकार सत्ता में आएगी, हम पांचवी गारंटी लागू करेंगे कि सभी महिलाएं सार्वजनिक परिवहन बसों में मुफ्त यात्रा कर सकती हैं। देखिए, बसों में मुफ्त यात्रा और ये जो एक बताया जा रहा था कि दिल्ली में या अन्य जगहों पर बड़ा सक्सेसफुल रहा है फॉर्मूला, मुफ्त में कोई चीज़ दी जाती है, इसको लेकर बहुत विरोध भी हुआ, बड़ी बहस भी चलती रहती है, लेकिन इसका बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है। तो बेशक ये सुनने में बहुत छोटी बात लगती हो कि बस में मुफ्त यात्रा, लेकिन इसका बड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है और सभी महिलाओं को सरकारी परिवहन में मुफ्त यात्रा का वादा Congress कर रही है। Congress नेता राहुल गांधी ने उडुपी में मछुआरा समुदाय के साथ भी बातचीत की है। इस दौरान उन्होंने कहा कि Congress के सत्ता में आने के बाद हम मछुआरों को 10 लाख रुपए का बीमा कवर देंगे। मैं आपको आश्वस्त करता हूं, ये उन्होंने अपने भाषण में कहा है कि Congress सरकार मछुआरों की जरूरत के प्रति बहुत संवेदनशील होगी। हम ये सुनिश्चित करेंगे कि आपके हितों की रक्षा हो। राहुल गांधी ने कहा कि हमने हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में जो वादे किए वो निभाए हैं। हम जो कहते हैं वो करते हैं, झूठे वादे नहीं करते हैं। हम पीएम मोदी की तरह झूठ नहीं बोलते हैं। वो 15 लाख देंगे या काले धन के खिलाफ लड़ाई वाले झूठ नहीं बोलते हैं, ना हो वो कुछ काम नहीं करते हैं। साथ ही साथ में यानी कुछ गंभीर आरोप लगा रहे हैं। कुल मिला के वो कहना ये चाहते थे कि प्रधानमंत्री मोदी ने जो वादे किए वो पूरे नहीं किए हैं और हमने अभी तक जो जो वादे किए हैं वो पूरे किए हैं, ये राहुल गांधी का कहना था। आइए ऐसे में हम आपको बताते हैं कि इससे पहले Congress ने कौन कौन सी गारंटी की बात की। जैसा मैंने आपको बताया, पांचवी गारंटी ये है कि महिलाओं को मुफ्त सफ़र की एक गारंटी Congress दे रही है कि सरकार बनते ही सभी महिलाओं को सरकारी परिवहन में मुफ्त यात्रा करने का अवसर Congress देगी। तो ये एक बड़ी गारंटी है Congress की तरफ से जीतने के बाद। इसके पहले भी महिलाओं को लेकर क्या क्या कहा गया और अन्य जो योजनाएं हैं, गृह ज्योति योजना के तहत हर महीने 200 यूनिट मुफ्त बिजली दी जाएगी। तो ये बिजली वाला जो फॉर्मूला है दिल्ली में आप लोगों ने देखा है और ये अब कई जगहों पर दांव चला जा रहा है सियासी दलों की तरफ से और इसका बड़ा इफेक्ट भी देखने को मिल रहा है। गृह लक्ष्मी योजना के तहत परिवार की प्रत्येक प्रमुख महिला को 2000 रुपये प्रति माह दिए जाएंगे।
अन्न भाग्य के तहत बीपीएल परिवार के प्रत्येक सदस्य को हर महीने 10 किलोग्राम चावल दिया जाएगा। मुफ्त राशन जो मिल रहा था वो एक बड़ी ताकत मानी गई केंद्र सरकार की, केंद्र की योजनाओं में, और ये राशन उत्तर प्रदेश के चुनाव में भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिला है। तो 10 किलोग्राम चावल देने की बात कही गई है, ये भी एक बड़ी गारंटी है। युवा निधि के तहत बेरोजगार स्नातकों को प्रति माह 3000 रुपये और डिप्लोमा धारकों को 2 साल के लिए 1500 रुपये प्रति माह दिया जाएगा। और पांचवी चुनावी गारंटी के तहत राज्य में सार्वजनिक परिवहन की बसों में महिलाओं के लिए मुफ्त यात्रा का वादा राहुल गांधी ने अभी किया। राहुल ने भाजपा पर कई निशाने साधे हैं। Congress नेता राहुल गांधी ने बेंगलुरु में भाजपा पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि 15 लाख का वादा किया था, प्रतिवर्ष 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने का वादा किया गया था, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने का वादा किया गया था, इनमें से एक भी वादा पूरा नहीं हुआ है। जब मैंने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई तो मुझे सदन से निकाल दिया। मैंने सिर्फ ये पूछा था कि प्रधानमंत्री जी, आप भ्रष्टाचार की बात करते हो, पर कर्नाटक में जो हो रहा है उसको आप क्यों नहीं देखते? कर्नाटक में राहुल गांधी के इस प्लान से क्या बीजेपी की टेंशन बढ़ेगी, ये बड़ा सवाल है, क्योंकि एक भ्रष्टाचार को बहुत बड़ा मुद्दा बनाया गया, फिर महिलाओं के लिए जो योजनाएं ला रहे हैं, युवाओं के लिए या मुफ्त की कई योजनाओं का लाभ देने की बात कही गई, कर इसका इम्पैक्ट कितना पड़ सकता है। एंटी इनकम्बेंसी के दौरान जब भी कोई दल विपक्ष में होता है, लड़ रहा होता है या इस उम्मीद से कि हम सरकार बनाएंगे, तो वो बड़े वादे करता है और जनता पर इसका इसलिए इम्पैक्ट पड़ता है कि क्योंकि इनको जीतना है और ये वादा कर रहे हैं कि आते ही, और फिर उसके बाद में लोकसभा चुनाव भी दूर नहीं है, तो ऐसे में अपने वादों से पीछे नहीं हट सकते हैं। Congress का अभी जो फोकस है पूरा वो लोकल मुद्दों पर है। लोकल पर बहुत फोकस किया है Congress ने। एक और जहां बीजेपी अपने केंद्रीय नेतृत्व और राज्य सरकार पर ध्यान केंद्रित करते हुए डबल इंजन का दावा कर रही है, प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा सामने रख रही है, केंद्र की नीतियां सामने रख रही है, तो वहीं के इससे इतर Congress ने स्थानीय मुद्दों को ध्यान में रखते हुए राज्य में सरकार वापसी का संकल्प लिया है। Congress सीधे तौर पर कर्नाटक में विपक्ष में है, इसलिए बीजेपी सरकार पर हमला करना उसके लिए बिल्कुल फिट बैठता है। नंदिनी और अमूल वॉर के बीच में राहुल का एक और अंदाज देखने को मिला। कर्नाटक में दूध के साथ ही अन्य उत्पाद कंपनी अमूल और नंदिनी के बीच विवाद बड़ा मुद्दा बना हुआ है। राहुल और Congress का स्थानीय मुद्दों को लेकर सबसे सटीक नजारा भी देखने को मिला है, जब प्रचार के दौरान ही राहुल गांधी तमाम पार्टी नेताओं के साथ नंदिनी के काउंटर पर आइसक्रीम खाने पहुंच गए। इसके पीछे विजन साफ था कि Congress नेता राहुल गांधी इस चीज को दिखाना चाहते थे कि उनका फोकस लोकल को बढ़ावा देने पर है, और ये नंदिनी अमूल का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है। हालांकि इसके बाद काफ़ी खींचतान भी देखने को मिली थी, जब विपक्षियों ने आरोप लगाते हुए कहा था कि अगर राहुल ऐसा करने के इच्छुक थे तो पड़ोसी राज्य केरल में वो प्यार क्यों नहीं देखने को मिला, जहां वो वायनाड से सांसद भी रहे हैं। आपको बता दें कि राज्य में 10 मई को विधानसभा चुनाव है और 13 मई को परिणाम आएगा। Congress इन परिणामों को लेकर बहुत आश्वस्त है और एक तरीके से देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो Congress के पक्ष में दिखाई देती, लेकिन बड़ा सवाल है कि क्या Congress इसका फायदा उठा पाएगी या फिर बीजेपी की जो रणनीति चल रही है वो काम करेगी और वो सत्ता में वापसी कर पाएंगे। देखना बहुत दिलचस्प होगा।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले।
एक Amar Ujala कर चले।